हम देख रहे हैं कि यहाँ पे castor सीड का अक्टूबर वायदा इकसठ सौ बारह पर कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है, पौने एक फीसदी की तेजी के साथ। आज हम देख रहे हैं कि कुछ ट्रेडिंग सेशंस के बाद, मान के चलिए लगभग एक हफ्ते की ट्रेडिंग ट्रेडिंग के बाद कैस्टर की जो कीमतें हैं उनके अंदर अब एक कुछ रिकवरी बनती हुई नज़र आ रही है। हमने castor सीड की कीमतों को छियासठ सौ, सड़सठ सौ के भी ऊपर जाते हुए देखा है, लेकिन फिर वहाँ से एक प्रॉफिट बुकिंग का दौर देखने को मिला था। दरअसल कैस्टर में एक ऊपरी स्तर से मुनाफा वसूली दर्ज की जा रही थी फंडामेंटल्स मजबूत होने के बावजूद। आपको बता दें कि इस साल कैस्टर की बुआई कम देखने को मिली है और जो प्रोडक्शन है वो भी कम ही रहने का अनुमान जताया जा रहा है, क्योंकि पिछले साल कैस्टर का जो बाज़ार था, कैस्टर की जो कीमतें थी वो काफ़ी ज़्यादा टूटती हुई नज़र आई थी। दो हज़ार, ढाई हज़ार, तीन हज़ार इसी दायरे में कैस्टर की खरीद होती हुई नज़र आई थी, जिसकी वजह से इस बार किसानों ने कैस्टर की बुआई कम करी और उसी का नतीजा है कि कैस्टर का जो उत्पादन है वो कम देखने को मिलेगा। ओवरऑल रुझान कैस्टर की कीमतों में तेज़ी का ही है, क्योंकि अभी एक्सपोर्ट डिमांड भी देखने को मिल रही है। कैस्टर की घरेलू इंडस्ट्रियल डिमांड के साथ साथ एक्सपोर्ट डिमांड यानी कि निर्यात मांग भी देखने को मिल रही है, जो कैस्टर की कीमतों को आगे और तेज़ी की ओर ले जाती हुई नज़र आ सकती है। कैस्टर की कीमतों में तिरसठ सौ से लेकर चौंसठ सौ के लेवल्स अभी जानकार बता रहे हैं कि हाल फिलहाल में देखने को मिल सकते हैं। तो कैस्टर की कीमतों में निचले स्तर पर खरीदारी करके चला जा सकता है।